Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आपको periodic table trends को सॉल्व करने की ट्रिक बताऊंगी। Periodic table trends का मतलब है कि कुछ टर्म्स होते हैं जैसे कि atomic radius, ionisation energy, electronegativity, electron affinity, metallic character, उन सभी का रोल मतलब कि कैसे periodic table में घटता है बढ़ता है, वो मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगी। इन टर-, सारे टर्म्स को भी एक्सप्लेन करूंगी और बताऊंगी कि periodic table में कैसे वो इंक्रीज डिक्रीज करते हैं। जब भी मैं बोलूँ ना कि ग्रुप में इंक्रीज कर रहा है, मतलब कि टॉप टू बॉटम, ग्रुप का मतलब होता है जैसे ये वन ए का ग्रुप है, ग्रुप को कंसीडर हम लोग टॉप टू बॉटम करते हैं, बॉटम टू टॉप नहीं करेंगे, टॉप टू बॉटम करेंगे। अगर अगर इसमें कोई चेंजेस होगा तो टॉप टू बॉटम में होगा, और अगर पीरियड का बात करें तो लेफ्ट से राइट में होगा, लेफ्ट टू राइट होता है, राइट टू लेफ्ट नहीं होता है। अगर मैं बोल रही हूं कि Atomic Radius है वो ग्रुप में इंक्रीज कर रहा है, मतलब कि टॉप टू बॉटम इंक्रीज कर रहा है, बॉटम टू टॉप इंक्रीज नहीं करता है, ठीक है। तो अगर आपको ट्रिक जानना है ना कि बस जिन, जिनका कॉन्सेप्ट क्लियर है वो बस ट्रिक जान लीजिए। और ट्रिक है कि जैसे यहाँ पे मैं ग्रुप लिख रही हूँ और ग्रुप में इंक्रीज का साइन दे रही हूँ, ग्रुप में अगर इंक्रीज का साइन दे रही हूँ मतलब कि ये सारे कै-, जो टर्म है वो ग्रुप में इंक्रीज होंगे, सिर्फ ग्रुप में इंक्रीज होंगे, ठीक है। कौन कौन सा, ए और एम। ए क्या हो जाएगा यहाँ पे, Atomic Radius, ये हो जाएगा Atomic Radius, और एम हो जाएगा मेटालिक कैरेक्टर। Atomic Radius और ये हो जाएगा मेटालिक कैरेक्टर। ये ग्रुप में इंक्रीज कर रहा है, कौन कौन, Atomic Radius और मेटालिक कैरेक्टर। अगर ये ग्रुप में इंक्रीज कर रहा है तो ये ऑटोमेटिकली है कि ये पीरियड में डिक्रीज करेगा, मतलब ग्रुप में atomic radius top to bottom increase कर रहा है तो Atomic Radius पीरियड में मतलब लेफ्ट टू राइट वो डिक्रीज करेगा, ठीक है। अब ये तो हो गया ग्रुप का बात। अब फिर पीरियड में कौन कौन सा इंक्रीज होता है, अब हम लोग पीरियड का बात कर रहे हैं। ये हो जाएगा top to, top to bottom, ठीक है, और ये हो जाएगा लेफ्ट टू राइट। ये इंक्रीज कर रहा है, ये इंक्रीजिंग वाला मैं बता रही हूं, ठीक है। इंक्रीज में क्या क्या इंक्रीज करेगा, I triple E. I triple E का मतलब है इस आई और ई से हो जाएगा Ionisation Energy, इस ई का मतलब हो जाएगा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, और इस ई का मतलब हो जाएगा Electronegativity. ग्रुप में ए और एम इंक्रीज करता है, पीरियड में आई ट्रिपल ई इंक्रीज करता है। अब अगर देखा जाए, अगर हम बोले कि Ionisation Energy है, ग्रुप में क्या होगा, ये डिक्रीज करेगा, क्योंकि पीरियड में इंक्रीज कर रहा है तो ग्रुप में है कि डिक्रीज करेगा। वो जो जो ग्रुप में इंक्रीज कर रहा है वो पीरियड में डिक्रीज करेगा और जो पीरियड में इंक्रीज कर रहा है वो ग्रुप में डिक्रीज करेगा। ठीक है, इसको याद करना हो तो कैसे याद करेंगे, I am preparing for A I triple E. ठीक है, तो इसमें आई साइलेंट हो जाएगा, I am preparing for A I triple E, ये, ये साइलेंट हो जाएगा, एम आई ट्रिपल ई हम लोग का ट्रिक हो जाएगा। ठीक है, अब मैं एक एक टर्म को एक्सप्लेन करूँगी और बताऊँगी कि ये कैसे इंक्रीज होता है अलोंग द पीरियड और अलोंग द ग्रुप। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं Atomic Radius से। Atomic radius distance from nucleus to the outermost electron, मतलब कि distance from nucleus to outermost electron. यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि ये हम लोग का न्यूक्लियस है, ठीक है, और अगर हम लोग ये यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है, शेल बना हुआ है, और अगर यहाँ पे अगर मान लेते हैं हम लोग का ये है, तो ये जो डिस्टेंस होगा हम लोग का वो हम लोग का हो जाएगा Atomic Radius. Atomic Radius कैसे बढ़ता है, ग्रुप में बढ़ता है, मतलब कि टॉप टू बॉटम बढ़ता है। कैसे बढ़ता है वो मैं बता रही हूँ। जैसे कि यहाँ पे कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है, फर्स्ट ग्रुप को हम लोग ले रहे हैं, तो इसका जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे तो फर्स्ट वाले का हाइड्रोजन का निकलेगा, तो हाइड्रोजन में एक यहाँ पे आएगा इलेक्ट्रॉन, ठीक है, उसके बाद लिथियम का तीन है, एक दो और तीन, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम हाइड्रोजन का देखें, ये हाइड्रोजन का, तो यहाँ पे हाइड्रोजन है और ये जो होगा ये रेडियस हो जाएगा। अब यहाँ पे ये लिथियम है, ठीक है, अब लिथियम का देखिए कि रेडियस यहाँ पे बड़ा हो रहा है। उसी तरह अगर हम लोग सोडियम में जाते हैं तो सोडियम में एक और सबसेल ऐड होगा, ठीक है, सोडियम में एक और सबसेल हो, हो जाएगा, तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा, हाइड्रोजन का वन हुआ और लिथियम का टू वन हुआ और फिर सोडियम का क्या हो जाएगा, टू एट वन हो जाएगा। यहाँ पे एक एक सबसेल ऐड होते जा रहे हैं। यहाँ पे भी अगर हम लोग इलेक्ट्रॉन को रखें सोडियम का, तो देखेंगे कि अगर ये सोडियम का है तो यहाँ पे जो इसका रेडियस होगा वो यहाँ तक जाएगा। मतलब कि आप देखिए कि हाइड्रोजन में छोटा था, उसके बाद लिथियम में उससे बड़ा था, और फिर यहाँ पे सोडियम में आया तो ये सबसे ज्यादा बड़ा हो गया, मतलब कि धीरे धीरे इंक्रीज कर रहा है रेडियस, ठीक है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, Atomic Radius ग्रुप में इंक्रीज करता है due to the addition of subshell, ठीक है। उसके बाद मेटालिक कैरेक्टर, हम सब भी जानते हैं कि periodic table में मोस्टली मेटल्स ही हैं। अगर जब मेटल्स हैं तो ऑब्वियस सी बात है वो मेटालिक कैरेक्टर शो करेगा। मेटालिक कैरेक्टर जैसे कि हो गया metallic lustre, high electrical conductivity, thermal conductivity, ductility, malleability, ये सारे शो करेंगे, ठीक है। और ये सारे शो करेंगे मतलब कि ऊपर से लेकर के नीचे तक में वो इंक्रीज करते जाएगा। इनका जो कैपेबिलिटी है मेटालिक कैरेक्टर शो करने का वो इंक्रीज करेगा टॉप टू बॉटम में, ठीक है। ये हो गया। अब हम लोग Electronegativity को देखते हैं। Electronegativity मतलब क्या होता है कि tendency of atom to attract and form bond with electron. और ये बॉन्ड तब बनाएगा जब इसको इलेक्ट्रॉन का नीड होगा, या तो ये इलेक्ट्रॉन दे करके बनाए या फिर इलेक्ट्रॉन ले करके बनाए। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे ना, जो हम लोग के लेफ्ट साइड में जो भी elements प्रेजेंट होते हैं उनमें देखिएगा कि हाफ फील्ड से कम रहते हैं, ठीक है। तो इधर साइड में इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, इजीली इलेक्ट्रॉन लूज करता है कि जैसे कि ये देखिए सोडियम का ही देखिए टू एट और ये वन है, तो ये जो वन वैलेंस इलेक्ट्रॉन है ये इजीली दिया जा सकता है किसी को भी, क्योंकि इसको स्टेबल होना है। अगर ये एक इलेक्ट्रॉन सोडियम दे देता है तो ये इलेक्ट्रॉन देने के बाद ये स्टेबल हो जाएगा और ये Na plus हो जाएगा, ये कटायन फॉर्म करेगा। कटायन फॉर्म इसलिए करेगा क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन को लूज किया है, और वही जो गेन करेगा उस वो अनायन, ये कटायन फॉर्म होकर के स्टेबल हो जाएगा और जो लेगा वो अनायन बन करके स्टेबल हो जाएगा। स्टेबिलिटी तो हर किसी को चाहिए, चाहे वो इलेक्ट्रॉन दे करके ले या फिर इलेक्ट्रॉन ले करके, उम, स्टेबल हो, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं Electronegativity. एक चीज और कि नोबल गैसेस होते हैं, नोबल गैसेस फुलफिल्ड रहते हैं, तो ये लोग, अ, एटॉमिक, ये जो Electronegativity है वो शो नहीं करते हैं, और लैंथेनॉइड और एक्टिनॉइड भी है वो भी शो नहीं करते हैं, ठीक है। अब हम लोग Ionisation Energy पे आते हैं। Energy required to remove an electron from a neutral atom in gaseous phases, मतलब कि जैसे इस यही एग्जांपल ले टू एट वन है, तो ये वन जो इलेक्ट्रॉन है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, इसको निकालने में जो इलेक्ट्रॉन मतलब एनर्जी लगेगा उसको हम लोग Ionisation Energy बोल-, बोलते हैं। और ये Ionisation Energy होगा वो धीरे-धीरे लेफ्ट टू राइट बढ़ते जाता है, ठीक है। Electronegativity भी क्या होता है, लेफ्ट टू राइट बढ़ता है, और ये Ionisation Energy भी लेफ्ट टू राइट बढ़ता है, ठीक है। अब हो गया इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। इसका मतलब कि कोई एटम कितना जल्दी एक इलेक्ट्रॉन को रिसीव कर लेता है, मतलब अपने पास रख लेता है, और वो टेंडेंसी कहाँ होता है, इस साइड में ज्यादा होता है, इस साइड में कम होता है और इस साइड में ज्यादा होता है। जब भी आप periodic table को देखिएगा ना, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कीजिएगा, तो आप लोग देखिएगा कि इधर का जो लेफ्ट साइड होता है वो लेस देन हाफ फील्ड होता है, ठीक है, as compare to right side वाले में। तो ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है और ये एक इलेक्ट्रॉन को ले लेते हैं, गेन करते हैं और उसके बाद स्टेबल होते हैं, ठीक है। तो यही बोला गया है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, जो कि लेफ्ट टू राइट इंक्रीज करता है। एक बार मैं आपको रिवीजन करा देती हूँ कि ग्रुप में कौन-कौन सा बढ़ता है, ठीक है। ग्रुप में कौन-कौन सा बढ़ता है, ए और एम, और पीरियड में कौन-कौन सा बढ़ता है, I triple E, Ionisation Energy, Electronegativity और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, और इसमें Atomic Radius और मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज करता है।
ठीक है। और एक चीज, Atomic Radius में ऊपर से लेकर के नीचे बढ़ता है तो फ्रांसियम का जो होता है वो सबसे ज्यादा Atomic Radius होता है और सबसे कम किसका होता है, हीलियम का, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगे। अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। And thank you for watching this.